दोस्तो दुनिया बहुत ही बड़ी होती है जहां कुछ जगह अपनी सुन्दर्ता के लिए जानी जाती है तो कहीं कुछ जगह अपनी प्रेत वाधित होने के कारण जानी जाती है दोस्तो इस वीडियो में सुन्दर्ता के विशय में ना चर्चा करते हुए मैं आज आपको बताने वाला हूँ दुनिया के सबसे प्रेत वाधित इस्टेशन के बारे में अगर आप इस ठोपिक पे इंट्रेस्टर हैं तो बने रहे हैं हमारे साथ इस वीडियो पे लेट्स इस्टार्टिद दोस्तो मध्विप्रदेश के सुहागपुर रेलवे स्टेशन के बारे में ये कहा जाता है की रात में यहां एक महिला के चीखने और कई तरह की अजीब आवाजे सुनाई देती हैं रात में इस्टेशन में बिलकुल सुनसान हो जाता है और सिर्फ दो चार लोग ही दिखाई देते हैं नमबर नाइन रवेंद्र सरोवर मेट्रो इस्टेशन पस्चिम मंगाल कोलकाता के इस मेंट्रो स्टेशन को लेकर पैरानार्मल एक्टिविटीज की कहानिया फेमस हैं यहां रात साड़े दस बजे अंतिम मेंट्रो चलती है और उसके बाद स्टेशन वीरान हो जाता है कई बार लोगों ने महसूस किया है कि यहां अचानक ही कोई साया ट्रैक के बीच प्रकट हो जाता है और पलक जबकते कायब हो जाता है इस मेंट्रो स्टेशन पर कई लोग जान भी दे चुके हैं नमबर एट पाताल पानी रेल्वे स्टेशन मद्यप्रदेश मद्यप्रदेश में खंडवा के पास इस रेल्वे स्टेशन को भी हॉंटेड माना जाता है कहा जाता है कि अंग्रेजों ने सुतंतरता सैनानी टंट्या मामा भील को मार कर फेक दिया था आज भी अगर कोई ट्रेन यहां से गुजरती है तो ट्रेन को उनकी समाधी के पास रोक कर उन्हें सलामी दी जाती है और इसके बाद ही ट्रेन आगे बढ़ती है इस थानीये लोग बताते हैं कि यह टेन रुखकर सलामी ना दे तो वह दुरघटना ग्रस्त हो जाती है इस चेशन काहा जाता है कि यहाँ पर अकसर रात के समय इस्टेशन और रेलवे ट्रैक पर कुछ अजीब सी चीजे देखने को मिलते हैं ऐसी कहानी की इस स्टेशन के पास इस्थित नैनी जेल में बहुत सारे फ्रीडम फाइटर्स बन थे जिने को टॉटर्चर किया रहता था और बारियों की वक्ति हो गई मुमबई के मुलुंड रेल्वे इस्टेशन के बारे में भी यत्रियों और इस्थानी लोगों का दावा है कि उन्हें यहां रात में किसी के चीखने, चिलाने और रोने की आवाजे सुनाई देती हैं दावा है कि यहाँ उन लोगों की आत्माए हैं जो रेलवे ट्रैक को पार करते समय किसी हाथ से का सिकार हो गए थी लुधियाना इस्टेशन पंजाब लोधियाना इस्टेशन के एक काउंटर के बारे में लोगों का कहना है कि उन्होंने वहाँ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज महसूस किया है। दावा किया जाता है कि यहाँ के रिजर्वेशन काउंटर पर एक सुभास नाम का व्यक्ति बैठता था वह काम से बे इंतहा प्यार करता था इसी वज़े से उसकी मौत के बाद उस कमरे में जो भी काम करने के लिए गया उसे तमाम परिशानियों से जूझना पड़ा। द्वार सेक्टर 9 मेट्रो स्टेशन दिली के द्वार का सेक्टर 9 मेट्रो स्टेशन के बारे में लोगों का एधावा है कि यहां रात को अक्सर ही गाडियों के पीछे एक महिला का साया दिखाई दीता है। लोग देर रात तक इस मेट्रो स्टेसर पर जाने से बचते हैं नमबर थ्री चित्तूर रेलवे स्टेशन आंद्रप्रदेश आंद्रप्रदेश के इस स्टेशन को लेकर भी भोतिय कहानिया प्रचलित हैं इस्थानिये लोगों का कहना है कि स्टेशन पर आरपीएफ और टीटी ने मिलकर सी आरपीएफ के एक जवान की खोग पिटाई कर दी थी जिसके बाद उसकी मरत्य हो गई इस घटना के बाद से उस सी आरपीएफ जवान की आतमान्या के लिए इस स्टेशन पर भटकती रहती है नमबर टू बेगुन कोडोर रेलवे स्टेशन पस्चिम मंगाल पस्चिम मंगाल के पुरूलिया जिले में इस्थित बेगुन कोडोर रेलवे स्टेशन बोतिया कहानियों के कारण बयालुस साल तक बंद था साल उनाइस सो साथ में खुले इस रेलवे स्टेशन पर साम ढलने के बाद लोग आज भी जाने से डरते हैं इस्थानी ये लोगों का कहना है कि यहां के स्टेशन मास्टर ने एक रात पट्रियों के बीच एक लड़की के साय को देखा था इसके कुछ दिनों के बाद रेलवे स्टेशन मास्टर और उसके परिवार की मौत हो गई थी इस गटना के बाद से यह स्टेशन मंद था और फिर साल 2009 में खुला नमबर वन बडोग रेलवे स्टेशन हिमाचल प्रदेश चीड और देवदार के जंगलों से गीरा हुआ बडोग हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में इस्थित है यह टूरिस्ट के बीट ज्यादा फेमस नहीं है लेकिन इसके खुबसूरती किसी को भी मंत्रमुक्द कर सकती है लेकिन बडोग रेलवे स्टेशन और सुरंग की कहानी बेहट रामनी है कहा जाता है कि बडोग स्टेशन के बगल में इस्थित टनल नंबर 33 के पास अकसर ही पैरनार्मल एक्टिविटीज देखी जाती है सो दोस्तों ये थे कुछ इंडिया के हांटेड इस्टेशन प्लेसे आपको इन में से सबसे ज़ादा कौन सा हांटेड इस्टेशन लगा कमेंट में जरूर बताएं और इस तरह हारर कंटेंट देखते रहने के लिए हमाई चैनल को सस्क्राइब कर दीजे मिलते हैं नेक्स रीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई